आप सभी का स्वागत है रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त, मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज हम Sprayman का मिनी tiller देखेंगे।
Behind closed doors, I'm a fool for your love.
मनीष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। पहले तो आप अपना और अपनी कंपनी का एक संक्षिप्त सा परिचय दें।
नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका दोस्त मनीष कुमार, रासन एग्रो इंजीनियर Ahmedgarh से। जैसा कि हम लोग पिछले तीस सालों से आप लोगों की सेवा में लगे हुए हैं, तो हर हर दिन जो नई टेक्नोलॉजी खेतीबाड़ी के अंदर लेके आए हैं, तो इस बार भी हमने जो brush cutter है उसको कुछ रिव्यू करके कुछ उसमें चेंजेस किए हैं, तो उसके बारे में हम आपको
तो सर, इसमें क्या-क्या खासियत है और किसान भाइयों के लिए ये तीनों ही मॉडल कितने कारगर हैं, इसके बारे में थोड़ा सा प्रकाश डालें।
और इसमें ऐसा है त्यागी जी, लोगों का था कि जो brush cutter है, हर एक बंदा कहता है कि पीठ के ऊपर लगा लिया, साइड पे लगा लिया, तो वो थोड़ा इजी नहीं है हमारे लिए, तो आप कुछ ऐसा करके दो कि हम लोग इसको आसानी से चला लें। तो मैंने जैसे अभी पीछे हमने बी एक सौ पचपन brush cutter एक डेढ़ महीना पहले ही उतारा था, तो वो आठ सौ नौ सौ मशीन हमने एक महीने के अंदर सेल की है।
जी।
तो बहुत दूर तक आंध्रा से लेके तेलंगाना, अपना महाराष्ट्र, गुजरात, इधर लोहरदगा, झारखंड, रांची, गुमला, एमपी, सब जगह सभी स्टेटों में चला गया है।
जी। जी।
तो अभी वही इंजन हमने इस जो trolley brush cutter है इसके अंदर लगाया है, और इसके अंदर भी वही सारी अटैचमेंट हैं, जो ब्लेड हैं, आगे ट्रिमर ब्लेड हैं, गुड़ाई वाली अटैचमेंट है, वो लग जाएगी। इंजन की पावर हमने इसमें फोर स्ट्रोक वही रखी है पचास सीसी की।
अच्छा, ये फोर स्ट्रोक इंजन है।
जी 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 जी। और इसकी पावर भी बी एक सौ पचपन brush cutter वाली है जो पचास सीसी का है।
अगर इसकी सर फ्यूल कंजप्शन की हम बात करें तो ये कितने टाइम में कितना फ्यूल लेता है?
जी जी। देखो त्यागी जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन किया है। नॉर्मली जब हम प्रोडक्ट लेते हैं ना, कोई बंदे फार्मर को इन चीज़ों को भूल ही जाता है।
हम्म।
तो हमने इसके अंदर फोर स्ट्रोक वाला इंजन इसीलिए लगाया है कि इसकी जो कंजम्पशन है बनस्पत टू स्ट्रोक के इंजन, जैसे हमारा स्कूटर मोटरसाइकिल से आधा तेल लेता है, ऐसी ये फोर स्ट्रोक इंजन है।
जी।
एक तो इनकी केयरिंग कम हो जाती है क्योंकि इसके अंदर हमें पेट्रोल में ऑयल नहीं मिक्स करना होता।
जी।
दूसरा, टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक का फंडा ही सीधा सीधा है।
एक, दो, पिस्टन ने दो चक्कर लगाए, तेल लिया तो उसको टू स्ट्रोक बोलते हैं।
हम्म।
पिस्टन ने एक, दो, तीन, चार, तो उसको चार स्ट्रोक बोलते हैं।
दो तीन चार, बिल्कुल।
उसने चार स्ट्रोक लगा दिया तो वो फोर स्ट्रोक हो गया। बेसिकली लोग बोलते हैं कई वो लोगों को क्योंकि टू स्ट्रोक वाला इंजन सस्ता है, मार्जिन उसमें अच्छा मिलता है, तो फार्मर बेचारा भोला भाला है, वो बोलते हैं टू स्ट्रोक अच्छा है, फोर स्ट्रोक जो है वो नहीं, पावर नहीं है।
जी।
अगर भैया उसमें स्कूटर में पावर, मोटरसाइकिल में पावर ना होती तो आज भी हम लोग स्कूटर लेके ही चल रहे होते।
हम्म।
तो वो पुरानी टेक्नोलॉजी है, उसके दो नुकसान है, एक तो वातावरण को प्रदूषित, दूसरा आवाज़, तीसरा जो सबसे बड़ा है फ्यूल कंजम्पशन, जो हमारे पास है नहीं ज़्यादा टाइम के लिए, तो हमें उसको बचाना है।
जी। हम्म।
फ्यूल बचाएंगे तो हमारी कॉस्ट भी कम आएगी।
जी। तो सर अगर इस मॉडल के हम कहीं ना कहीं प्राइस की बात करें तो वो किसान भाइयों को आप कितने में प्रोवाइड करा रहे हैं?
त्यागी जी, जैसे आपको पता है कि मैं प्राइस को तो बहुत कॉम्पिटिटिव रखता हूँ।
जी।
मेरा फंडा होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट को सेल करो, मार्जिन अपना छोटा सा करके लो।
जी।
तो इस प्रोडक्ट के अंदर मैंने टायर भी लगा दिए, सब कुछ कर दिया, बट कॉस्ट जो हम इसकी लेके आए हैं वो उन्नीस हज़ार के अंदर ही लेके आए हैं। वो अठारह हज़ार पाँच सौ में उतनी ही अटैचमेंटें हम इसके साथ दे रहे हैं, वो हम उन्नीस हज़ार के अंदर दे रहे हैं।
जी।
बट उसमें हमने पीछे एक बैटरी sprayer की ऑफ़र जो कि अभी हमारी तीस सितंबर को ख़त्म होने वाली है, तो ये वाला प्रोडक्ट दे रहे हैं इसको उन्नीस हज़ार में बिना किसी रोक जोक के।
जी।
और कहीं भी आप चेक कर लो, ये कॉस्ट कोई भी बंदा इस प्रोडक्ट में नहीं आपको दे पाएगा।
तो अगर देखें सर, ये तो आपने बता दिया, अगर इसके बारे में अगर हम जानना चाहें तो इसके बारे में क्या है वो भी आप किसान भाइयों को ज़रा बताएं।
जी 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 त्यागी जी, बहुत से लोगों का ये होता है कि बोलते हैं कि हमें तो देखो खाली गुड़ाई का ही काम करना है, हमें कटिंग कुटिंग का कुछ लेना देना नहीं है।
जी।
तो मेरे को ताकि हम लोग एक उसकी कॉस्ट भी मेरे को ज़्यादा नहीं लगनी चाहिए, तो मैंने इसके लिए एक वर्टिकल इंजन मार्केट में सर्च किया जो 140 सीसी का था, तो ये भी अच्छी कंपनी का है, राटो कंपनी का इंजन है।
जी। हम्म।
तो इसमें 16 इंच का हमने छोटा सा गियर बक्सा दिया है। तो इसकी भी अगर आप, आप बिलीव नहीं करोगे, कॉस्ट मैंने इसकी बाईस हज़ार पाँच सौ, बाईस हज़ार पाँच सौ के अंदर हम ये छोटे वाला tiller अपने फार्मर को देने चाहते हैं।
अच्छा।
तो वो जो जस्ट इसको ले आप लो और चलाओ, और मेरे ख्याल से brush cutter की जो नॉर्मल कॉस्ट है उसी के अंदर ये छोटा सा power tiller आ गया।
तो सर आपने इसके बारे में बताया और इसका जो है रेट आपने बाईस हज़ार में जो किसान भाइयों को प्रोवाइड कराया, बहुत ही अच्छा है।
जी
अब अगर हम आगे बात करें इस मॉडल की तो इसके बारे में क्या जानकारी देना चाहेंगे?
जी, ये मैंने देखो कुछ लोगों का है कि हमारे पास तो थोड़ी सी जगह है, कई बोलते हैं कि एक दो बिस्वे है, चार बिस्वे सब्जी लगा रखी है, बट आजकल लेबर मिलती नहीं है, हमारे पेट इतने बड़े हो गए हैं, बैठ के गुड़ाई भी नहीं हो रही हमारे से।
जी।
तो उनके लिए मैंने ये ट्रॉली वाला छोटा सा ये एक टू स्ट्रोक में सस्ता करके ये छोटा सा वीडर तैयार किया है। इसकी कॉस्ट आप आपके आइडिया से त्यागी जी आप क्या सोच रहे हो, अगर ये मैं इसको लेके चलूँ तो क्या होनी चाहिए इसकी?
देखो, हम तो हम तो हाँ हम तो किसान हैं और किसान तो जितना भी सस्ता मिल जाए उतना ही अच्छा है।
आपने बहुत सी वीडियोस जी। अच्छा चलो मैं आपके वैसे आइडिया से पूछ रहा हूँ कि देखो जैसे हम कोई चीज़ मार्केट में लेने जाते हैं तो बंदा सोचता है यार ये मेरे को कितने में मिल जाएगी, तो कुछ तो दिमाग में आइडिया होता है।
हम्म जी। हम्म।
तो मैं एक जस्ट आइडिया लेके चलूँ आपसे तो वो कितनी होनी चाहिए?
वही ग्यारह बारह हज़ार रुपये तो होगा ही होगा।
हाँ नहीं, मेरा इस प्रोडक्ट के अंदर कोई ग्यारह बारह हज़ार नहीं है। ये प्रोडक्ट मैं आपको 9800 में देने वाला हूँ।
अच्छा।
9800 में एक छोटा सा वीडर और जो कि बावन सीसी का टू स्ट्रोक का इंजन लगा हुआ है, तो इस कॉस्ट में मेरे ख्याल से पूरे आपको सर्च कर लो यूट्यूब चैनल पे, कहीं पे भी मिलने वाला नहीं है।
बिल्कुल।
जी।
आप ये देखो कि हमारे यहाँ बेसिकली क्या है कि गन्ने की पैदावार ज़्यादा है और गन्ना रौ में बोया जाता है, उसकी नलाई और गुड़ाई में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है, लेबर मिलती नहीं है।
जी जी। जी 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 जी। जी जी जी। जी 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 जी।
उस काम के लिए इतना अच्छा और इतना सस्ता प्रोडक्ट नहीं मिल पाएगा इस रेट में।
जी। जी सर, जी सर।
प्रोडक्ट तो मिलेंगे लेकिन इस रेट में नहीं मिल पाएगा।
जी देखो त्यागी जी, हम बहुत सी छोटी से लेके बड़ी मशीनें बनाते हैं।
जी।
मेरा इन छोटी मशीनों में कोई पैसा कमाने का वो इशू ही नहीं है।
जी।
हमारे को अगर सौ दो सौ रुपये भी मिल रहा है तो हम इसी से खुश हैं। बट ये है कि इन चीज़ों से हमारा नाम तो बनता है ना। हर दुकान से लेके हर घर से, हर छोटे से गार्डन से लेके बड़े खेत तक Sprayman का जो लोगों के पास प्रोडक्ट होगा तो आने वाले टाइम में हम लोगों को बहुत ग्रोथ देने वाला है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
बाकी क्वालिटी के लिए आप निश्चित रहिए, क्वालिटी अच्छी है। जस्ट ये टू स्ट्रोक इंजन है, इसमें आपने टूटी का ध्यान जरूर रखना है और इसमें कुछ नहीं है।
हाँ। तो सर, जैसे अगर कोई किसान भाई ये आपका प्रोडक्ट लेना चाहे और ख़रीदना चाहे और अपने यहाँ मंगाना चाहे तो उसकी प्रक्रिया क्या है, उसके बारे में भी ज़रा किसान भाइयों को बताएँ कि इस प्रोडक्ट के लिए उसको कितना एडवांस आपके यहाँ जमा कराना होगा या किस तरीके से आप डिलीवर करेंगे, वो भी जानकारी दें।
जी। जी जी। देखो मेरी कंपनी में सीधा सा फंडा है, अगर आप कोई भी मशीन जिसकी कीमत दस हज़ार तक है तो उसके लिए एक हज़ार रुपये एडवांस देना है। जब वो दस हज़ार क्रॉस कर जाती है तो बीस हज़ार पच्चीस हज़ार के दायरे में आती है तो दो हज़ार रुपये एडवांस देना है।
जी। जी।
दो हज़ार एडवांस देने के बाद हम जो ये वाली मशीन है यहाँ से रवाना कर देते हैं। जब वो आपके गति के बताए हुए एड्रेस पे पिन कोड के हिसाब से पहुँच जाती है, बाकी का पैसा उस टाइम मेरी कंपनी के अकाउंट में ट्रांसफ़र करना होता है और प्रोडक्ट अपना लेना होता है।
हम्म। तो सर जी, आपने ये इसके बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी और इसके बारे में इतना सब कुछ बताया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद त्यागी जी, आप मेरे।
तो साथियों, आपने ये वीडियो देखी और सर से ये जानकारी ली। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो और मेरी कोशिश अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रवि त्यागी, रवि जोन फार्मिंग।